प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन दिनों के लिए आध्यात्मिक यात्रा पे जा रहे हैं, अगर ऐसा कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि 21 अक्टूबर को जहां वो केदारनाथ में होंगे, 22 अक्टूबर को जहां वो बद्रीनाथ में होंगे, तो वहीं 23 तारीख को रामलला के दर्शन करेंगे। हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं मेरठ से BJP के सांसद राजेंद्र अग्रवाल जी। सर, आध्यात्मिक दौरा कह सकते हैं इसको कि तीन दिन लगातार तीन देव स्थानों के दर्शन।
देखिए, देश का अध्यात्म प्राण है, ये पूरा देश उसी के ऊपर खड़ा हुआ है। ये हमारे देश की एकता का भी जो सूत्र है वो आध्यात्मिक चिंतन के अंदर ही आता है। ये अब राम हो, शिव हो, कृष्ण हो, इनकी व्याप्ति अखिल भारतीय नहीं है केवल, इनकी व्याप्ति वैश्विक है। ये हमारे राष्ट्र के प्रतीक हैं, राष्ट्र की पहचान है और राष्ट्र इनके इर्द गिर्द घूमता है। ये तो उन, उनके दर्शन करना, उन आस्था केंद्रों से जुड़ना, इस देश के का जो सामाजिक ताना बाना है उसको एक परिष्कृत करते हुए उसको मजबूत करने का प्रयास है। ये इस देश की एकता अखंडता को मजबूत करने का प्रयास है और माननीय प्रधानमंत्री बराबर उसको करते हैं। मैं समझता हूँ कि राष्ट्र पुरुष है राम, जैसा हम कहते हैं। गांधी जी को भी राम राज्य ही ध्यान में आया यदि उन्होंने सबसे अच्छे शासन की का सोचा, तो ये एक विशेष मतलब स्थान है हमारे देश की आस्था के, आज से नहीं है, सहस्त्र हजारों साल से हैं। तो इनका अपना महत्व है और इस देश को जगाने के लिए, इस देश में आत्मविश्वास, आत्माभिमान जगाने के लिए इनकी यात्रा करने से एक सीधा संदेश आता है।
सर, तीन दिनों में तीन देव स्थान पर जा रहे हैं, क्या संदेश आप देते हैं? खासतौर से अगर बात करें तो अयोध्या में जब से उन्होंने शिलान्यास किया राम मंदिर के निर्माण का, उसके बाद पहली दफा अयोध्या जा रहे हैं और वहां पे पूरी तरीके से निर्माण कार्य को भी देखेंगे और तमाम सारे कार्यक्रम में भी शिरकत करेंगे।
नहीं, देखिए, राम जैसा मैंने कहा हमारे देश की पहचान है, हमारे देश की, और ये कोई धार्मिक विषय नहीं है, ये ये कोई मंदिर का विषय नहीं है। ये राम जन जन के अंदर, चाहे वो निराकार ब्रह्म की पूजा करने वाले रहे हों, वो साकार ब्रह्म की पूजा करने वाले रहे हों, प्रत्येक ने राम का मान किया, कबीर हो चाहे तुलसी हो, तो राम का एक विशेष स्थान है। राम जो है कथाओं के अंदर पूरे दुनिया में फैले हुए हैं, कंबोडिया के अंदर हो, इंडोनेशिया के अंदर हो, आप देखो उनका विस्तार क्या है, श्रीलंका के अंदर हो, नॉर्थ ईस्ट के अंदर, वो ईस्टर्न देशों के अंदर हो, तो वो हमारी एक वैश्विक दृष्टि से भी राम हमारी पहचान है। ये राम का देश है, इसलिए वहाँ जाना ये बिल्कुल उचित भी है और बराबर भी इस नाते माननीय प्रधानमंत्री जी जाते हैं। वो देश की जनास्था के इस आयाम को बहुत अच्छे ढंग से उसको प्रकट कर रहे हैं, सबके ध्यान में ला रहे हैं, तो ये यात्रा उस दृष्टि से महत्वपूर्ण है।
सर, एक सवाल और है, चूंकि अगर बात करें तो विपक्ष लगातार महंगाई को लेकर के BJP पर हमलावर है, रुपया जिस तरीके से डॉलर के मुकाबले गिर रहा है, लगातार विपक्ष कह रहा है कि सरकार अब कुछ नहीं कर पा रही है।
नहीं, एक्चुअली मुझे क्या लगता है कि विपक्ष थोड़ा सा अध्ययन करे, शायद उनकी आदत कम हो गई है या केवल आलोचना करने के मोह में वो विषयों की उपेक्षा करते हैं। महंगाई हमने कभी मना नहीं किया, ना हमारे माननीय वित्त मंत्री जी ने मना किया। हर रुपया जो है थोड़ा सा डॉलर के मुकाबले हाँ, लगता है कि उसका वो कमज़ोर हुआ है, किसी ने मना नहीं किया। लेकिन सारी वैश्विक परिस्थितियों को देखें तो आज भी महंगाई को नियंत्रित करने के लिए हम जो प्रयास कर रहे हैं, हम, हम उसके जो परिणाम आ रहे हैं वो बहुत उल्लेखनीय है। यदि इस प्रकार की परिस्थिति पहले कभी नहीं थी, उसके बाद भी दो दो डिजिट के अंदर महंगाई रहती थी। मनमोहन सिंह जी जो बड़े भारी इकोनॉमिस्ट थे और मान जाने वाले माने इकोनॉमिस्ट थे, मैं कोई व्यंग में नहीं कह रहा हूँ, वो जो सरकार चलाते थे तो दो दो डिजिट में रहती थी। और अब यूक्रेन का संकट है, आज जो है कोरोना का संकट से हम धीरे धीरे निकल रहे हैं और आज सारी दुनिया इस बात को मान रही है कि आशा का केंद्र यदि कोई है तो भारत है। तो इन सब बातों को समझते हुए बात करनी चाहिए। और देखिए, जो रुपए की और डॉलर की बात है, दो दिन पहले माननीय हमारी वित्त मंत्री महोदया ने एक बात कही है, वो बड़ी बड़ी महत्वपूर्ण बात है। क्योंकि डॉलर मजबूत हो रहा है लेकिन रुपया कमजोर नहीं हो रहा। उसका प्रमाण ये भी है कि पाउंड के मुकाबले रुपया मजबूत हुआ है पहले के मुकाबले, यूरो के मुकाबले रुपया मजबूत हुआ है, येन के मुकाबले रुपया मजबूत हुआ है, और भी जो करेंसीज है दुनिया की, ये वो तीन बड़ी प्रमुख करेंसीज हैं, इनके मुकाबले रुपया मजबूत हुआ है। डॉलर की एक वैश्विक परिस्थिति है जो वर्षों में निर्मित हुई है, तो उसके कारण से डॉलर मजबूत हो रहा है, दैट इज डिफरेंट थिंग. साढ़े तीन परसेंट का जो है फेडरल बैंक ने जो उसमें इंटरेस्ट रेट लगाया है, उसका असर दिखाई देता है, उसकी डिमांड बढ़ी है डॉलर की। तो बहुत सारे विषय हैं और यदि कांग्रेस के लोगों को या विरोधी पक्ष के लोगों को समझ में नहीं आता है तो मनमोहन सिंह से ट्यूशन लें, वो वो बताएंगे कि क्या सच है क्या झूठ है। तो मैं समझता हूं कि आलोचना करें, समझदारी से करें।
सर एक सवाल और है, उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से निवेश को लेकर के लगातार माहौल बनाया जा रहा है, आज यूएस का डेलीगेशन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात करेगा जिससे कि उत्तर प्रदेश के अंदर निवेश बढ़ सके।
देखिए, 2017 के बाद से उत्तर प्रदेश के अंदर एक गुणात्मक परिवर्तन आया है वहाँ की कानून व्यवस्था को लेकर के। वहाँ पर जो मौलिक सुविधाएं हैं, चाहे वो सड़कें हों, चाहे वो मूलभूत सुविधाएं हैं, बिजली हो, उसमें बड़ा भारी परिवर्तन आया है। आज 24 घंटे बिजली उद्योग, उद्योगों को उपलब्ध है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, इसके कारण से लोगों में विश्वास जमा है। और जो लोग आ रहे हैं, पहले भी लोग कोशिश तो करते थे, मैं अखिलेश जी कोशिश करते थे, कोई आता ही नहीं था, फिर वो भरोसा नहीं था कि अखिलेश जी के शासन में दिए जाएंगे तो हमारा क्या होगा, इसी आशंका से लोग ग्रस्त रहते थे। आज जो 2017 के बाद से माननीय योगी जी ने जिस प्रकार से प्रदेश के अंदर वातावरण बदला है, उसका परिणाम यह है कि एक आकर्षक डेस्टिनेशन के रूप में उत्तर प्रदेश सबको दिखाई देता है। और हमने जब भी इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टर्स मीट की है, बड़ी सफलता मिली है। और हमको तो पूरा विश्वास है कि माननीय योगी जी के नेतृत्व में हम एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का जो लक्ष्य लेकर के चल रहे हैं उत्तर प्रदेश का, उसको पार करेंगे, उसके भी बड़ी इकोनॉमी हमारी बनेगी।
सर एक आखिरी सवाल, नजर आपकी 2024 पे भी है, इसलिए पसमांदा मुसलमानों को भी अब साथ लाने की आप लोग कोशिश कर रहे हैं। आरएसएस भी नहीं कहा है कि तमाम सारे जो मुस्लिम संगठन उन तक भी पहुंचा जाए जिससे कि अपने विचारों को बताया जा सके।
ये 2024 को लेकर के नहीं है, हमारा निरंतर चलने वाला काम है।
उसका कब परिणाम आए? अब सबका साथ सबका विकास हम पहले दिन से कर रहे हैं, हमने तो कोई भेद नहीं किया, हमने तो कोई भी किसी प्रकार का भेद किया ही नहीं। ये जानते हुए भी कि आज भी अधिकांश जो मुस्लिम हैं उनके मन में कुछ भारतीय जनता पार्टी को लेकर के कुछ एक संकोच है, गलतफहमी है, जो वर्षों से वर्ष वोट बैंक की राजनीति के द्वारा कांग्रेस या अन्य लोगों के द्वारा निर्माण की गई है। हमारा कहना यह है कि समाज एक है, पूरा का पूरा, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, अन्य धर्मावलंबी हो, ये सब के सब एक है, इनके पुरख एक हैं, सबको एक साथ आना चाहिए और मेरिट पर ये वोट करें तो हम बराबर ही हमारी कोशिश चलती रही है। उसी का हिस्सा ये भी है। चौबीस में मुझे पूरा विश्वास है कि धीरे धीरे मुस्लिमों को ये बात समझ में आ रही है और वो भाजपा के साथ आएंगे।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। ये थे राजेंद्र अग्रवाल, जिनके साफ तौर पे कहना था कि जिस तरीके से BJP लगातार काम कर रही है, इसी के कारण है कि सबका साथ सबका विकास का प्रयास है। पसमांदा मुसलमानों के लिए कोई अलग से कोई कार्यक्रम उस तरीके से नहीं किया जा रहा है। कृष्ण विपिन कुमार के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।